Hi guys, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in my channel Online Classes by Nidhi Bhatnagar. So आज की वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, my big book of Social Studies जो कि class 5 की एसएसटी की बुक है, रत्ना सागर का एडिशन है, उस बुक से मैंने आप लोगों के लिए तैयार किए हैं चैप्टर 18 के नोट्स। चैप्टर का नाम है गवर्निंग आवर सेल्फ। चैप्टर मैंने ऑलरेडी आप लोगों को पढ़ा दिया है, चैप्टर ऑलरेडी अपलोड है। अगर आप लोग ने नहीं देखा है और देखना चाहते हैं line by line Hindi explanation के साथ तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। Plus before I start the question answers I would like to announce, घर पे कोचिंग क्लासेस मेरी चल रही हैं। अगर कोई बच्चा पर्सनल क्लास घर पे लेना चाहता है, ठीक है, तो वो मुझे कांटेक्ट कर सकता है। लाइक बच्चा ऑब्वियस सी बात है कि नोएडा एक्सटेंशन के आसपास का ही हो, because I live in Noida extension Gaur city 1, ठीक है। तो अगर कोई कांटेक्ट करना चाहता है तो नंबर बोल रही हूँ, eight five eight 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 two one five two nine, आप कांटेक्ट कर सकते हो इस नंबर पे। चलो आप वीडियो को शुरू करते हैं। 60 और 61 टोटल मिला के क्वेश्चंस हैं इसमें, जिसमें कि fillups मैंने मिक्स किए हुए हैं। तो चलिए जी शुरू करते हैं। पहला आ रहा है, how many states and union territories are there in India. Bharat में कितने स्टेट्स और कितने यूनियन टेरिटरीज हैं, और आंसर आप लोगों के सामने है, that is 28 states, 8 union territories, right. Chapter जो हमारा 19 है मैं उसके नोट्स ऑलरेडी डाल चुकी हूँ, एक एक करके सारे चैप्टर्स के नोट्स मैं आप लोगों को देने वाली हूँ। चलिए नेक्स्ट देखिए, the dash provides for a government at the centre and one in each state. कौन प्रोवाइड करता है, किसने प्रोवाइड किया हुआ है? एक तो गवर्नमेंट पूरे देश की सेंटर में यानी, और एक हर एक स्टेट को अपनी अपनी, जैसे आपकी पूरी प्रिंसिपल होती है ना, एक जो पूरा स्कूल संभालती हैं, और उसके अलावा टीचर्स, हर क्लास की क्लास टीचर जो कि एक एक क्लास को संभालती है। ऐसे ही देश को संभालने के लिए एक गवर्नमेंट सेंटर में है जो कि दिल्ली में है हमारी, और बाकी हर एक स्टेट को संभालने के लिए इंडिविजुअल हर एक स्टेट की भी अपनी गवर्नमेंट होती है, ठीक है। तो कौन प्रोवाइड, किस, किसने प्रोवाइड किया है ये हमें? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया यानी कि भारत के संविधान ने, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, who drafted the constitution of India. Constitution of India को किसने ड्राफ्ट किया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो constitution of India was drafted by the constituent assembly. Constituent assembly ने इसको ड्राफ्ट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आइए, when was the constitution of India adopted? कब इसको अडॉप्ट किया गया था? So it was adopted on 26 November 1949। Adopt किया गया था 26 नवंबर 1949 में, and came into force, ठीक है, लागू हुआ ये 26 जनवरी 1950 में, ठीक है, 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। ये बात ज़रूर याद रखना है, अडॉप्ट कब हुआ था और फोर्स में कब आया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, when do we celebrate our Republic Day? हम अपना रिपब्लिक डे कब सेलिब्रेट करते हैं? 26 जनवरी। क्वेश्चन आंसर्स आपके सामने ही हैं, ठीक है, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, चाहो तो पॉज कर करके आंसर्स को लिख सकते हो। The power of the central and state governments have been clearly written down in, कहाँ पर लिखी हुई हैं पावर्स? सेंट्रल गवर्नमेंट की भी और स्टेट गवर्नमेंट की भी। पावर माने इनके पास क्या क्या ये लोग कर सकते हैं एक तरीके से, क्या क्या इनकी पावर्स हैं, ठीक है। तो कहाँ लिखी हुई हैं ये? द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, हमारे संविधान में ये लिखी हुई हैं सारी पावर्स इनकी।
Who is responsible to defend the country कौन है जो कंट्री मान लो किसी कोई किसी देश पे आ, मतलब कोई हमारे देश पे हमला कर दे तो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होगी? स्टेट गवर्नमेंट की सेंट्रल गवर्नमेंट की मतलब कौन होगा रिस्पॉन्सिबल कौन करेगा हमारी रक्षा? सो डिफेंडिंग द कंट्री मतलब देश की जो रक्षा करने की जो ज़िम्मेदारी है is the responsibility of the central government ध्यान रखना सेंट्रल गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी होती है डिफेंस ठीक है? देश को डिफेंस करना सेंट्रल गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ आइए। Who is responsible to maintain law and order within a state एक स्टेट के अंदर, ठीक है? एक स्टेट के अंदर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना, ये किसका काम होता है? ये उसी स्टेट की गवर्नमेंट का काम होता है, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट का काम होता है, ठीक है? राज्य सरकार का काम है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन रखना, शांति बनाए रखना, ठीक है? Who helps the state government whenever the need whenever the need arises let suppose किसी स्टेट के अंदर कोई बड़ी प्रॉब्लम आ गई, भूकंप आ गया या कोई भी बड़ी प्रॉब्लम आ गई, बाढ़ आ गई बहुत बड़ा कोई ऐसा मान लो कोई वहाँ पे आतंकवादी आ गए, कोई ऐसी घटना हो गई, अब मान लो उस सरकार को बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो वो किसके पास जाएगी, कौन उनको हेल्प करेगा? आंसर है ऑब्वियसली बात है सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है? सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है वो हेल्प करती है गवर्नर को, ठीक है? सॉरी गवर्नमेंट को when ever the need arises जब भी स्टेट गवर्नमेंट को ज़रूरत होती है तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो हेल्प करती है। अब जैसे क्लास टीचर को दिक्कत होती है तो किसके पास जाती है? प्रिंसिपल के पास जाती है ना, प्रिंसिपल हेल्प करती है ना, प्रिंसिपल देखती है ना भाई कि क्या प्रॉब्लम है और चलो मैं उसको हेल्प करती हूँ आपको सुलझाने के लिए। मेन अथॉरिटी है ऐसे ही हमारे देश में सेंट्रल गवर्नमेंट है। नेक्स्ट देखिए, who makes laws for the whole country, पूरे देश के लिए लॉ कौन बनाता है? आप आ जाओ यहाँ पे बहुत अच्छे से इस आंसर को याद रखना, द सेंट्रल गवर्नमेंट या द यूनियन गवर्नमेंट जिसे बोलते हैं, makes law for the whole country. तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट या बोल सकते हैं यूनियन गवर्नमेंट जो है वो लॉ बनाती हैं पूरे देश के लिए। Law making body is known as very important, very very important. Law making body हमारे देश में किसे बोलते हैं? पार्लियामेंट को। संसद में लॉ बनते हैं, कानून बनते हैं, ठीक है। आप आ जाइए, पार्लियामेंट कंसिस्ट ऑफ, पार्लियामेंट में क्या क्या होता है? Parliament consist of dash and the two houses dash and dash. तो सबसे पहली बात तो करो तो प्रेसिडेंट, ठीक है। The parliament consist of the president of India, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है। दूसरी बात, दो हाउसेस की बात करी, वो कौन कौन से हाउसेस हैं? एक तो लोकसभा और दूसरी है द राज्यसभा. सो अच्छे से ध्यान रखना, ये प्रेसिडेंट, फिर लोकसभा और राज्यसभा, ये कंप्लीट मिलाकर क्या हो गया हमारा, ये तो गंदा हो गया, अभी देखो वापस देखो, ये हमारा लेट सपोज यहाँ पर हो गए हमारे मान लो हेड प्रेसिडेंट और यहाँ लोकसभा और राज्यसभा। समझ में आया? लोकसभा और राज्यसभा, इन तीनों को मिला देंगे और एक बॉडी बनेगी, उस बॉडी को हम बोलेंगे parliament, which is a law making body of India. Next, फिर से समझ लो, law making body is known as parliament. Parliament consist of the president of India, the का टी कैपिटल बना लेना, and the Lok Sabha and the Rajya Sabha. कौन सा वाला दी का, द का टी कैपिटल है? ये वाला, ठीक है, लाइन का पहला लेटर है। Next, which is the highest law making body in India? The Lok Sabha is the highest law making body in the country, ठीक है। लोकसभा और राज्यसभा दोनों है ना, लेकिन लॉ मेकिंग में कौन सा है? Lok Sabha is the highest law making body. Next question की तरफ आ जाओ। The Lok Sabha is also known as, Lok Sabha को हम और क्या बोलते हैं? The house of the people, ठीक है। लोकसभा को हम और क्या बोलते हैं? The house of the people या फिर द लोअर हाउस, ठीक है। लोकसभा को लोअर हाउस कहा जाता है या उसे हाउस ऑफ द पीपल कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, who elect the members of the Lok Sabha? Lok Sabha के मेंबर्स को कौन चुनता है? ठीक है, लोकसभा में जो मेंबर्स होते हैं उन्हें कौन चुनता है? The members of Lok Sabha are elected directly by the people, तो ठीक है, डायरेक्टली बाय द पीपल ये चुने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आइए। चैप्टर पूरा एक्सप्लेन कर रखा है लाइन बाय लाइन, चाहो तो वीडियो ज़रूर देख लेना, अपलोड्स में जाके देखो, आपको मिल जाएंगी सारी वीडियोस। पूरी बुक मैंने अपलोड कर दी है, अब नोट्स का टर्न है तो मैं नोट्स अपलोड कर रही हूँ आप लोगों के। Who guides the proceedings in the Lok Sabha? भाई प्रोसीडिंग्स होती हैं, ये बोलना है, ये बोलेगा, ऐसे चलेगा, ये बोलना है, मतलब ये सारे जो प्रोसीडिंग्स होती हैं, सारे जो काम होते हैं, वो कौन गाइड करता है एक तरीके से? The speaker, ठीक है। लोकसभा में याद रखना ये चीज़, speaker guides the proceedings in the Lok Sabha, the speaker guides the proceedings in the Lok Sabha. Next question देखो, हु इलेक्ट्स द स्पीकर? अब ये जो स्पीकर है जो प्रोसीडिंग्स को गाइड कर रहा है वो कौन चुनता है? ठीक है, वो कौन चुनता है भाई? He is elected by the members of the house, ठीक है, मेंबर ऑफ द हाउस के द्वारा ही वो चुन लिया जाता है। The member of the Lok Sabha are elected for a term of, कितने टाइम के लिए चुने जाते हैं मेंबर? 5 साल के लिए, ठीक है। The members of the Lok Sabha are elected for a term of 5 years. Next question देखो, who can vote in general election? जब जनरल इलेक्शन होते हैं तो भाई कौन वोट दे सकता है? हिंदू दे सकता है, मुस्लिम दे सकता है, गरीब दे सकता है, अमीर दे सकता है, कौन दे सकता है? तो यहाँ कोई जात पात नहीं है, कोई जेंडर नहीं है, सिर्फ एनी इंडियन सिटीजन, आपका भारतीय होना ज़रूरी है, ठीक है, कोई भी भारतीय है, ठीक है, एनी इंडियन सिटीजन, बस क्या शर्त है कि वो 18 साल से ऊपर का होना चाहिए उसका एज, वो वोट दे सकता है, ठीक है। जनरल इलेक्शंस जब होते हैं तो कोई भी भारतीय, कोई हिंदू से मतलब नहीं है, मुस्लिम से मतलब नहीं है, सिख से मतलब नहीं है, सिख ईसाई से मतलब नहीं है, ठीक है, काले से मतलब नहीं है, गोरे से मतलब नहीं है, लड़के से मतलब नहीं है, लड़की से मतलब नहीं है, कोई भी भारतीय जो 18 साल से ऊपर का होगा वो जनरल इलेक्शन में वोट दे सकता है। नेक्स्ट देखिए, व्हाट आर कॉन्सिक्वेंसेस? अब ये कॉन्सिक्वेंसेस क्या होती हैं? देखो, the whole country has been divided into a number of small areas, और इन, अ, उन स्मॉल एरियाज को कॉन्स्टिट्यूएंसीज बोलते हैं। अब एक चीज़ देखना क्या होता है, जैसे लेट सपोज ये हमारा ये बड़ा सा हम भारत बना लेते हैं, अब वो अब इलेक्शन करने हैं, अब एक साथ इतने बड़े देश को मैनेज करना तो आसान नहीं है। सो क्या किया जाता है, छोटे-छोटे ऐसे इलाकों में से बांट लो, ठीक है।
अब यहाँ से एक एमएलए जीतेगा, यहाँ से एक बंदा जीतेगा, यहाँ से एक बंदा जीतेगा, यहाँ से एक बंदा जीतेगा। ये जो एरिया होता है ये कहलाता है कॉन्स्टिट्यूएंसीज, ठीक है। अब ये चीज़ याद रखना, तो होल कंट्री, पूरे देश को डिवाइड किया जाता है, has been divided into number of small areas में, और उसी एरियाज को कहा जाता है कॉन्स्टिट्यूएंसीज, ठीक है। स्पेलिंग याद कर लेना भाई। Who can be elected as a member of parliament, कौन जो है वो इलेक्ट किया जाता है as a member of parliament? The person who gets the highest number of votes. जब आपने यहाँ पर देखो, आप जहाँ देख रहे थे ना कि भाई वोटिंग होती है, ठीक है, अलग-अलग यहाँ पर, अब यहाँ से जो जीत रहा है, ये जो यहाँ से जीतेगा, यहाँ से जीतेगा, तो वही बंदा बन सकता है जो अपने, अ, एरिया से जीत गया। वो कौन बन जाएगा? हमारा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन जाएगा, ठीक है। Who can be elected as a member of parliament, तो, तो ऐसा तो कुछ नहीं है कि भाई ये जीत सकता है, वो जो भी जीत जाएगा, the person who gets the highest number of votes, तो जिस भी इंसान को हाईएस्ट नंबर ऑफ वोट्स मिलते हैं in the election is elected as the member of parliament, यानी एमपी बन जाएगा, ठीक है। कहाँ का? फॉर that कॉन्स्टिट्यूएंसी, जो जिस भी, अ, उससे वो लड़ा होगा। The Lok Sabha can have the maximum of dash numbers members, तो लोकसभा में मैक्सिमम कितने, मैक्सिमम माने सबसे ज़्यादा कितने मेंबर्स हो सकते हैं? अधिक से अधिक 552, 552। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, where is the parliament of India situated? Parliament कहाँ है भारत की, संसद कहाँ पर है? सभी को इसका आंसर आता होगा। The parliament of India is in New Delhi. Next question देखिए, who designed the parliament of India? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Who designed the parliament of India, किसने डिजाइन किया है? The building was designed by sir Edwin Lutyens, इनकी स्पेलिंग याद कर लेना भाई, एंड सर हर्बर्ट बेकर, ठीक है, तो इनके द्वारा डिजाइन किया गया था। Which is the upper house of the parliament. अब देखो लोअर हाउस हमने पढ़ा लोकसभा, अपर हाउस कौन सा है? राज्यसभा। नेक्स्ट देखो, are the members of Rajya Sabha elected directly by the people? क्या भाई लोग डायरेक्ट चुनाव में जब वो खड़े होते हैं और डायरेक्टली हम लोग उनको इलेक्शन में वोट देकर आते हैं? नहीं, ये डायरेक्टली नहीं चुने जाते हैं। सो, फिर ये क्वेश्चन आता है कि who elect the members of the Rajya Sabha? भाई लोकसभा के तो हम डायरेक्ट वोट दे रहे हैं, तो फिर राज्यसभा के मेंबर को कौन चुनता है? Members of state legislative assembly चुनती है एंड यूनियन टेरिटरीज उनको इलेक्ट करती हैं, ठीक है। The members of state legislative assembly and union territories elect them, उनको चुनती हैं, समझ रहे हो? Who elects the member of the Rajya Sabha? Members of state legislative assemblies and union territories elect them. Next question देखो, there can be a maximum of dash members in the Rajya Sabha. अब राज्यसभा में मैक्सिमम कितने मेंबर्स हो सकते हैं? आंसर इज 250, ठीक है। नेक्स्ट देखो, how many elected members are there in Rajya Sabha? Rajya Sabha में कितने इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं, कितने मेंबर्स होते हैं इलेक्टेड भाई? यहाँ पर इलेक्टेड और नॉमिनेटेड एक्चुअली दोनों ही होते हैं। इलेक्टेड माने जो चुने जाते हैं, नॉमिनेटेड माने जिनका नाम, जिनको चुनते हैं। अभी मैं बताऊंगी नॉमिनेट कौन करता है नाम।
पहले बताओ इलेक्टेड कितने होते हैं? Two hundred and thirty eight members, ठीक है। How many nominated members are there in Rajya Sabha? Nominated कौन होते हैं? बारह होते हैं। कितने होते हैं? बारह। अब नॉमिनेट करता कौन है इनके नाम को कि भाई इसको बनाओ, इसको बनाओ, इसको बनाओ, इसको बनाओ, ये कौन कहता है ऐसा, कौन नॉमिनेट करता है उनके नाम को? Who nominate the members of Rajya Sabha? तो द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, भारत के राष्ट्रपति nominate the members of Rajya Sabha. Next देखिए, the members of Rajya Sabha are elected for a term of dash years. कितने साल के लिए राज्यसभा के एक एक मेंबर का चुनाव होता है? तो हर मेंबर छः साल के लिए चुना जाता है, ठीक है। How many members of Rajya Sabha retire after every two years? छः साल के लिए चुने जाते हैं, ठीक है। अब एक ग्रुप का छः साल पूरा हो जाता है कब? वन थर्ड मेंबर्स जो होते हैं, ऐसे समझाती हूँ, रुको। लेट सपोज ये पूरे पूरे मेंबर्स हैं, इसको तीन भागों में बांट लो। अब ये रिटायर हो जाएगा ग्रुप और सिर्फ वन थर्ड ही वापस से चुन लिए जाएँगे, ठीक है। वन थर्ड का ही सिलेक्शन होगा। ये ग्रुप अपना क्योंकि पूरा छः साल पूरा कर चुका है, ऐसे समझो ये ग्रुप अपना पूरा छः साल पूरा कर चुका है, तो पहला ग्रुप रिटायर हो गया। यहीं पर फिर से एक नया ग्रुप आया, ठीक है, नया ग्रुप आ गया। अब नेक्स्ट नंबर पे ये रिटायर हो जाएँगे, अब इनका छः साल कंप्लीट हो जाएगा, ये रिटायर हो जाएँगे। अब क्योंकि अब थर्ड नंबर पर ये रिटायर होंगे, अब सेकेंड नंबर पर जब ये रिटायर हुए तो एक और ग्रुप हमने चुन लिया, उतने बीच में एक और ग्रुप जो है वो आ गया नया, अब ये रिटायर हो जाएँगे। अब ये वाले ग्रुप जब रिटायर होगा तो फिर नया ग्रुप आ जाएगा। जब ऐसे करते करते दो और दो चार दो छः साल बाद जब हम इस ग्रुप तक पहुंचेंगे तो ये पहला ग्रुप जो है हमारा ऑब्वियसली इसके छः साल कंप्लीट हो चुके होंगे, ठीक है, तो अब ये रिटायर हो जाएगा। तो इस तरीके से चलता है, ठीक है। तो वन थर्ड मेंबर्स जो होते हैं एक बार में रिटायर होते हैं हर दो साल बाद। नेक्स्ट देखिए, dash is the chairman of Rajya Sabha. Chairman of Rajya Sabha कौन है? द वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। द वाइस प्रेसिडेंट हमारे जो होते हैं उपराष्ट्रपति, वो होते हैं चेयरमैन राज्यसभा के। Who is the head of our country? तो हमारे कंट्री को हेड किसको कहा जाता है? The president of India is the head of our country, president of India, ठीक है। अब हु इलेक्ट द प्रेसिडेंट, अब प्रेसिडेंट कैसे चुना जाता है, कौन उन्हें चुनता है? The members of the Lok Sabha, ठीक है, द राज्यसभा, और कौन है साथ में? And the state legislative assemblies, state legislative assemblies सब मिलकर इलेक्ट करते हैं हमारे प्रेसिडेंट को, ठीक है। The members of Lok Sabha and Rajya Sabha and the state legislative assemblies elect the president. Next देखिए, the president is elected for a term of dash, कितने टाइम के लिए? फॉर अ टर्म, टर्म का मतलब ही टाइम हो गया, ठीक है। तो किस कितने टर्म के लिए चुने जाते हैं? पाँच साल के लिए। Dash system is a very important part of our democracy. तो कौन सा सिस्टम हमारे डेमोक्रेसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है? वो है मल्टी पार्टी, ठीक है। अलग अलग पार्टी, अगर एक ही पार्टी होगी तो आप किसे क्या चुनोगे? अब एक में तो आपके पास सिलेक्शन ही नहीं होगा, तो मल्टी पार्टी है तो आपके पास चुनने की वो होती है ना, चॉइस तो रहती है कि भी बीजेपी को वोट दें, कांग्रेस को वोट दें, समाजवादी पार्टी को वोट दें, ठीक है, किसके मेंबर को वोट दें। तो इसीलिए मल्टी पार्टी जो होती है वो डेमोक्रेसी की एक तरीके से नींव है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारी डेमोक्रेसी का। इन अ नेशनल इलेक्शन, जब नेशनल इलेक्शंस होते हैं, different parties field their dash, तो फील्ड क्या, क्या करती हैं वो, कौन क्या करती हैं, फील्ड देयर कैंडिडेट्स। तो अभी जब नेशनल इलेक्शंस होते हैं तो अलग-अलग पार्टी अपने जो मेंबर्स हैं उनको चुनाव में उतारती हैं, ठीक है, अपने कैंडिडेट्स को, मेंबर्स को, राइट, मेंबर्स भी नहीं बोल सकते उन्हें, कैंडिडेट ही बोला जाएगा, उनकी तरफ से कौन लड़ने आ रहा है एक तरीके से चुनाव। Who forms the government and the at the centre. अब सेंटर में जो गवर्नमेंट होती है, ठीक है, उसे कौन फॉर्म करता है, the party that gets the maximum seat. भाई मान लो बीजेपी को मैक्सिमम सीट मिली तो बीजेपी के जो है वो गवर्नमेंट फॉर्म कर लेगी। तो the party that gets maximum seats in the Lok Sabha, ठीक है, लोकसभा के इलेक्शन हुए, जिस भी पार्टी के मेंबर्स को सबसे ज़्यादा वोट मिले वो क्या करेगी, फॉर्म करेगी गवर्नमेंट एट द सेंटर, ठीक है। The dash appoints the leader of this party as the prime minister. अब प्राइम, देखो लोकसभा के मेंबर चुन के आए, चुन के आने के बाद इन्होंने अपनी सेंटर में गवर्नमेंट बनाई। अब इनका जो लीडर था, लोकसभा के जो, जो ग्रुप जीता है उनका जो लीडर था उसको प्राइम मिनिस्टर बनाया जाता है। कौन बनाता है उसको प्राइम मिनिस्टर? प्रेसिडेंट, ठीक है, उसको अपॉइंट करता है president. Who forms the union cabinet? Union cabinet कौन फॉर्म करता है? आप सब जीतना वीतना तो हो गया, अब क्या होगी, यूनियन कैबिनेट फॉर्म होगी। वो कौन फॉर्म करेगा? The prime minister, ठीक है। यूनियन कैबिनेट में क्या होता है? Union cabinet consist of the, consist of the council of ministers, ठीक है, अलग अलग मिनिस्टर्स होंगे। The ministers in the union cabinet can be either from the dash group या फिर डैश ग्रुप कहाँ कौन कौन से उसमें से हो सकते हैं, राज्यसभा से भी हो सकते हैं यूनियन कैबिनेट के सदस्य, और लोकसभा से भी हो सकते हैं, ठीक है, दोनों में से हो सकते हैं। यूनियन कैबिनेट के सदस्य राज्यसभा और लोकसभा दोनों में से हो सकते हैं। Every state has a dash, her state के पास क्या होती है, जो लॉ बनाती है उस स्टेट के, ठीक है, it makes laws for the state, state के लिए लेजिस्लेटिव असेंबली, ठीक है, legislative assembly. Who elect the members of legislative assembly? अब जो लेजिस्लेटिव, लेजिस्लेटिव असेंबली है जो लॉ बनाएगी वहाँ उस राज्य के, उसके मेंबर्स को कौन चुनता है? तो मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली यानी M L As are elected by the people, उन्हें भी हम ही लोग चुनते हैं, who are more than 18 years of age, जो भी 18 साल से ऊपर का हो जाता है। जब लेजिस्लेटिव असेंबली के चुनाव होते हैं, अलग-अलग पार्टीज अपने अलग-अलग कैंडिडेट्स चुनाव में उतारती हैं, तब हम उस पार्टी के जो भी हमें पार्टी पसंद होती है उसको वोट देते हैं, मतलब उसके बंदे को हम वोट देते हैं और फिर वो जीतते हैं, तब जो है लेजिस्लेटिव असेंबली में जाते हैं वो एक तरीके से। M L As are elected for a term of, M L As जो होते हैं वो कितने टाइम के लिए चुने जाते हैं? Answer is 5 years. Who is called the head of the state? Head of the state किसे कहा जाता है? The governor is the head of the state. तो गवर्नर को क्या कहा जाता है? हेड ऑफ द स्टेट कहा जाता है।
Who appoint the governor of the state? अब गवर्नर ऑफ द स्टेट को अपॉइंट कौन करता है, कौन चुनता है? The governor is appointed by the president of India. ठीक है, गवर्नर राज्यपाल, उसको कौन चुनता है? Appointed by the president of India. President हमारे राष्ट्रपति चुनते हैं, और कितने टाइम के लिए, ये भी मैंने इसी क्वेश्चन में दे दिया है, पाँच साल के लिए। ठीक है, पाँच साल। Who invites the leader of the winning party to form the government? अब गवर्नमेंट फॉर्म करने के लिए कौन इनवाइट करता है विनिंग पार्टी के लीडर को? The governor invites the leader of the party that has got the maximum seats in the legislative assembly. ठीक है, लेजिस्लेटिव असेंबली में जब इलेक्शन हुए तो जिस भी पार्टी को सबसे ज़्यादा वोट मिले, गवर्नर उस पार्टी को इन्वाइट करेगा और बोलेगा कि आप अपनी गवर्नमेंट फॉर्म कर लीजिए। ठीक है, ये तो लेजिस्लेटिव असेंबली के तो स्टेट वाले हो गए ना एक तरीके से, समझ रहे हो ना। नेक्स्ट देखो, the leader of the majority party becomes the leader, क्या बन जाता है? चीफ मिनिस्टर बन जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ, dash of India provides for the independent judiciary. तो किसने इंडिपेंडेंट जुडिशरी इंडिया को प्रोवाइड की है? द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, संविधान के द्वारा। Which is the highest judicial body in our country? सबसे बड़ी जुडिशियल बॉडी, ठीक है, वो हमारे कंट्री की कौन सी है? The Supreme Court in New Delhi is the highest judicial body in our country. तो सुप्रीम कोर्ट ही है सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा ऊपर कह सकते हैं, सबसे ज़्यादा मतलब पावर हमारे सुप्रीम कोर्ट के पास है। Which judicial body gives the final judgement in any legal case? तो कौन सी जुडिशियल बॉडी है जो फाइनल जजमेंट देती है किसी भी लीगल केस में? वो है Supreme Court of India. There can be maximum of dash जजेस in the Supreme Court. Supreme Court में मैक्सिमम कितने जज हो सकते हैं? Answer is thirty one, maximum, ज़्यादा से ज़्यादा थर्टी वन हो सकते हैं। The highest judicial position is that of the dash in the Supreme Court. किसकी होती है सुप्रीम कोर्ट में सबसे ऊपर पोजीशन? वो होती है चीफ जस्टिस की। Who appoints the जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट? अब सुप्रीम कोर्ट के जजेस को कौन अपॉइंट करता है? All the जजेस are appointed by the president of India. तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ही चुने जाते हैं। Which is the highest judicial body in a state? Highest judicial body state की कौन सी है? The high court is the highest judicial body in a state. What is the meaning of nominate? अब नॉमिनेट का मतलब क्या होता है? To appoint to an office, भाई किसी को अपॉइंट करना ऑफिस में, ठीक है। और what is political party? Political party का मतलब क्या हुआ? ग्रुप ऑफ पीपल, लोगों का वो ग्रुप हैविंग कॉमन एम्स, जिनके जो एम हैं, लक्ष्य हैं, वो सेम हो, आइडियाज सेम हो, ठीक है, तभी तो वो एक पार्टी में है, जैसे Bharatiya Janata Party, Indian National Congress and so on. अब क्या है, देखो जो भारतीय जनता पार्टी है उसके लोगों की सोच एक जैसी है, उनका एम एक जैसा है, तभी तो वो एक पार्टी में है, एक ग्रुप में, नहीं तो अलग-अलग ग्रुप में नहीं होते, ठीक है। तो यहाँ पर फिनिश होते हैं हमारे नोट्स की ये वाली वीडियो। अब फेस टू फेस वीडियो भी एज यूजुअल आपको पता होगा मैंने साइंस की भी बनाई थी, मैं सारे चैप्टर्स की एस एस टी की भी इस बुक की बनाऊंगी। तो अगर कोई कन्फ्यूजन रह भी जाएगा तो उस वीडियो में आप लोगों का पूरा हो जाएगा, अच्छे से क्लियर हो जाएगा। प्लस अगर चैप्टर वाली वीडियो नहीं देखी है उसे भी देखो, और ज़्यादा आपको क्लैरिटी आएगी। डिफिकल्ट चैप्टर है फॉर द क्लास For the students of class 5। लेकिन ये है कि अगर आपने एक बार कर लिया तो आगे की क्लासेस में भी आपको बहुत आसानी हो जाएगी। देखो चॉइस तो है नहीं, अगर बुक में है तो करना पड़ेगा। चलो फिर यहाँ पर इस वीडियो को करते हैं हम लोग फिनिश। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और जितना ज़्यादा हो सकता है उतना ज़्यादा शेयर करना। शेयर इसलिए करना क्योंकि आप बहुत सारे बच्चों को हेल्प कर सकते हो ये नोट्स पहुँचाने में मेरी, ठीक है। तो आप उन बच्चों की भी हेल्प करो भाई जिन बच्चों के तक ये नोट्स नहीं पहुँचे हैं अभी तक, उनको भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। अगर आपको लगे कि आपको थोड़ा भी बेनिफिट हो रहा है तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर करना। चलिए फिर आज की वीडियो यहीं पर फिनिश करते हैं, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। Till then love you all, bye bye.